हेलो दोस्तों, Manutec Channel में आप सबका स्वागत है। आज हम इस वीडियो के अंदर Podcasting के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। इसमें, इस वीडियो में हम तीन वाला पॉइंट हम डिस्कस करेंगे। जो तीन पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी Podcasting वाला क्रिएटर है तो उसको ये तीन वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहला हम थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Podcasting के मतलब क्रिएशन के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम तीन वाला पॉइंट में चले जाएँगे। फर्स्ट, Podcasting क्या होता है हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम डिस्कस करें कौन सी टाइप के Podcasting होते हैं। बहुत सारे हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हैं, उसमें एक दो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहला वाला जो है सोलो, यानी अकेला। इसमें क्या होता है, कर्ता कर्म क्रिया, ये तीन भी एक ही करना पड़ता है, एक ही को करना पड़ता है, खुद करना पड़ता है। इसका मतलब ये है जो content क्रिएशन है और उसको जो रिकॉर्ड करना है और उसको जो एडिट करके publish करना है, ये सब अकेला करेगा, जैसा कि आप या फिर मैं। ऐसा है कि मेरे पास एक content है, एक विषय है, वो विषय में मुझे रुचि है, तो उसके हिसाब से मैं Podcast करूँगा, ठीक है। उसको बोलते हैं सोलो Podcasting. ये सोलो Podcasting में क्या-क्या आते हैं, ये story टेलिंग आता है, या फिर किसी बायोग्राफी बोलना आता है, और किसी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करना है, किसी टॉपिक के ऊपर जैसा ट्रेनिंग है, जैसा कि मुझे फिटनेस में रुचि है, या फिर मैं डॉक्टर हूँ, मुझे हेल्थ के बारे में हेल्थ टिप्स देने में मुझे रुचि है, या फिर मैं स्पिरिचुअली Sound हूँ तो मैं आध्यात्मिक का बारे में बात करना मुझे पसंद होता है। तो कोई भी एक टॉपिक लेने दो, तो उसी के ऊपर वो डिस्कस करा, उसी के ऊपर वो डिस्कस करेगा और उसको रिकॉर्ड करेगा, एडिट करके publish करेगा। ये होता है सोलो Podcasting. इसके अलावा ग्रुप Podcasting भी बोलते हैं, या मल्टीपल पीपल, यानी एक होस्ट होता है, जैसा कि मैं होस्ट हूँ, या फिर आप भी होस्ट हो सकते हैं जो क्रिएटर है। उसके साथ साथ एक को होस्ट भी होता है, लेकिन उन, इसका मतलब है उनके साथ, मतलब उनके साथ एक और भी होता है। तो ये दोनों के बीच में जो इंटरव्यू जैसा चलता है, यानी परिचय का विधान जो चलता है, इसको भी हम रिकॉर्ड करके Podcast के रूप में हम एडिट करके अपलोड कर सकते हैं hosting साइट के अंदर। ये इंटरव्यू डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंटरव्यू होते हैं। जैसा कि थोड़े इंटरव्यू ऐसा होता है, क्वेश्चन एंड आंसर्स होते हैं, वो वाला लंबा चलेगा, मतलब एक घंटा दो घंटा भी चलता है, उसको एक दो episode में हम कर सकते हैं। और कुछ ऐसा भी होता है just for half an hour interview चलेगा और ख़त्म हो जाएगा, वैसा भी हो सकता है। मतलब episode episode को डिफरेंट डिफरेंट इंटरव्यूज़ चलते रहते हैं। ये एक तरीका है। दूसरी तरीका है जैसा कि ग्रुप डिस्कशन। ग्रुप डिस्कशन में ये होता है कि सेम काइंड ऑफ पीपल, मतलब सेम स्ट्रीम को रिलेटेड पीपल थोड़े लोग मिलके, मतलब एक से ज़्यादा एक टॉपिक के ऊपर डिस्कस करते हैं, मतलब एक विषय के ऊपर डिस्कस करते हैं, जैसा कि स्पोर्ट्स है या फिर सिनेमा है, ऐसा डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स एक दो तीन चार लोग मिलके ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं, जैसा कि उनके एग्ज़ाम्स के बारे में, उनके रिजर्वेशंस के बारे में, या फिर उनके कॉलेज या स्कूल के इवेंट्स के बारे में, कॉलेज या स्कूल के इवेंट्स के बारे में भी वो डिस्कस कर सकते हैं। ये सब हम ग्रुप डिस्कशन जैसा करके Podcast में हम publish कर सकते हैं। सो, ये दो टाइप का जो है, मतलब कथा बोलने का या फिर जो भी विषय के ऊपर आपको रुचि है वो एक, और एक डिस्कशन एक, मतलब सिंगल या मल्टीपल पीपल, ये दोनों को, ये दोनों Podcast फेमस है एज ऑफ now. इसके अलावा बहुत सारे हैं, जैसा कि न्यूज़ अपडेट करना है या फिर स्पोर्ट्स अपडेट करना है, ये सब भी है। सो, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Podcast में ये दो बहुत इंपॉर्टेंट अब तो चल रहा है। बहुत सारे कंट्रीज़ में, एडवांस कंट्रीज़ में भी ये ऐसा वाला ही ज़्यादा चल रहे हैं। सो, इसके बाद हम जो अभी बात करने वाले हैं तीन वाला पॉइंट्स जो है, तीन वीआईपी पॉइंट्स बोलेंगे हम, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। कोई भी Podcasting क्रिएटर है, कोई भी पॉडकास्टर है, किसी भी किसी भी जगह में, कंट्री में, वर्ल्ड में किसी भी जगह में रहने दीजिए, या फिर किसी भी लैंग्वेज में Podcast बना रहे हैं, उन लोगों को ये वाला तीन पॉइंट बहुत ज़रूरी होती है। मैं beginners के बारे में बात कर रहा हूँ जो अभी शुरू करने वाले हैं, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी है। पहला वाला पॉइंट ये है, कौन सा विषय है, ये पॉइंट पहला पॉइंट है, ये कौन सा विषय के ऊपर हम Podcast करने वाले हैं या चैनल ओपन करने वाले हैं। विषय का मतलब ये है, फॉर एग्जाम्पल किसी हर एक को भी एक विषय के ऊपर रुचि होता है, इंटरेस्ट होती है, इसका मतलब ये है वो विषय के ऊपर वो जानकारी उनके पास ज़्यादा होते हैं, या फिर वो उसके बारे में कुछ ज़्यादा बोल भी सकता है, क्योंकि वो विषय के ऊपर उनको कमांड है, मतलब सब्जेक्ट पसंद है, इसलिए उनके ऊपर वो ज़्यादा बात कर सकता है। क्योंकि ये वाला जो content या विषय कौन सा है, content कौन सा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सिलेक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये हमको कैसा पता चलेगा? फॉर एग्जाम्पल हम ऑलरेडी कुछ कम्युनिटी में है, जैसा कि फैमिली है, फ्रेंड्स है, या फिर हम यूट्यूब एक कम्युनिटी है हमारे पास, या फिर फेसबुक है, इंस्टाग्राम है। सो आप पोस्ट कीजिए कि कौन सा वाला टॉपिक करना है, तो उन लोगों को पता है कि आप आपसे कौन सा वाला टॉपिक उन लोगों को पसंद लगता है, तो वो इससे हमको पता चलेगा कि कौन सा वाला टॉपिक हम सेलेक्ट कर सकते हैं जो लोग आपको सजेस्ट करेंगे उनमें से एक, मतलब आपके बारे में उन लोगों को पता है, इसलिए वो ईजीली आपको बता सकते हैं। या फिर आपको डीप सब्जेक्ट है, कमांड है, तो भी आप Podcasting उसके ऊपर कर सकते हैं। तो ये विषय बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला पहला पॉइंट है। दूसरी पॉइंट ये है नाम यानी Title. ये जो वाला आपका Podcast से है, ये Podcast को एक नाम देना पड़ेगा, उसको बोलते हैं हम Title. ये Title इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो भी सर्च करने वाला है इसी Title से सर्च करते हैं। आपका जो Podcast आप publish जो करते हैं इसी Title के ऊपर publish करते हैं, और जो भी सर्च करेगा यही वाला नाम डाल के सर्च करेगा। इसीलिए title is very very important, क्योंकि हमारा जो publish होता है, एडवर्टाइजमेंट होता है या फिर स्पॉन्सर होता है, इसी के नाम पे ही होता है, इसलिए Title is very important. इसके बाद जो तीसरा जो है वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, इक्विपमेंट, यानी Podcast तैयार करने के लिए Podcast तैयार करने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो वाला पॉइंट, यानी इक्विपमेंट यानी इंफ्रास्ट्रक्चर। इसमें क्या होता है, इसमें Podcast को हमको जो रिकॉर्ड करने के लिए जो ज़रूरत होती है वही आइटम्स होते हैं। इसमें पहला वाला जो है mic है, और दूसरा वाला जो है एक लैपटॉप या फिर मोबाइल फ़ोन। ये मोबाइल फ़ोन या ये लैपटॉप क्यों? क्योंकि ये मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप क्यों? क्योंकि जो भी Voice हम रिकॉर्ड करते हैं थोड़ा बहुत noise बाहर से रिकॉर्ड भी हो जाता है, इसके लिए एडिट करना ज़रूरत होती है। ये एडिट करने के लिए हमको एक छोटा सा सॉफ्टवेयर चाहिए एडिट करने के लिए। वो वाला फॉर एग्जांपल ऑडासिटी लीजिए, ये तो फ्री है हमारे लिए। तो ये ऑडासिटी में हम जो भी noise है या फिर कुछ फाइन ट्यून करनी है Voice को, ये हम लैपटॉप में कर सकते हैं। थोड़े बहुत ऐप भी है जो मोबाइल में कर सकते हैं। अगर किसी को मोबाइल में यूज़ करना के लिए करने के लिए आता है अच्छा वाला तो भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से लैपटॉप रहना या फिर कंप्यूटर लेना अच्छा लगता है, इट इज़ रिकमेंडेड. ठीक है, तो ये वाला दो तीन चीज़ है, ये हमको बहुत ज़रूरी है। किसी भी Podcast किसी भी लैंग्वेज में होने दो, लेकिन ये वाला तीन जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इसके अलावा भी और भी पॉइंट्स है, वो हम अगले वाला videos में डिस्कस करते हैं। जैसा कि publish करने का तरीका क्या है, कैसा publish कर सकते हैं, कौन से वाला hosting साइट हमको चाहिए और कौन सा वाला डायरेक्टरीज हमको चाहिए, डायरेक्टरीज क्या होता है, hosting साइट क्या होता है, ये सब हम आने वाले वीडियो में डिस्कस करते हैं। ये वाला वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा और ज़रूर यूज़फुल है, ज़रूर यूज़ होगा आपकी Podcast क्रिएट करने में beginners को स्पेशली। तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए चैनल को, और ऐसा ही अच्छा वाला सब्जेक्ट के रिलेटेड videos में फिर आपके सामने आएंगे। नमस्ते।